हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Motivbeing. तो आज हम लोग एक क्वेश्चन को लेकर के फिर से आ गए electricity चैप्टर से। तो इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है हम लोग के पास कि एक दो लैंप दिया हुआ है और दोनों को हम लोग पैरेलल में कनेक्ट कर दिए, दोनों का पावर रेटिंग दिया हुआ है। तो हम लोग जानते हैं कि जब हम लोग को किसी भी डिवाइस का पावर रेटिंग दिया हुआ रहता है तो उसका हम लोग आराम से रेसिस्टेंस निकाल सकते हैं। तो रेसिस्टेंस जो यहाँ पर हो जाता है, तो एक्चुअल में हम लोग पावर रेटिंग के लिए फॉर्मूला लिखते हैं, पावर इज इक्वल टू क्या हो जाता है, वी स्क्वायर बाई आर हो जाता है, ठीक है। Power is equal to V square by R हो जाता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे पावर का यहाँ पे वैल्यू पहले लैंप के लिए क्या दिया हुआ है, पहले लैंप के लिए हंड्रेड दिया हुआ है और उसके बाद फिर क्या लिया हुआ है, वोल्टेज के वोल्टेज स्क्वायर दिया हुआ है four eighty four double zero और रेसिस्टेंस आर दिया हुआ है, ठीक है। तो आर इज इक्वल टू हो जाता है फोर एट्टी फोर, ठीक है। तो ये पहला रेसिस्टेंस हम लोग के लिए निकल के आ चुका है। अब हम लोग दूसरा रेसिस्टेंस देखेंगे, मतलब दूसरे लैंप का रेसिस्टेंस देखेंगे, तो उसका पावर दिया हुआ हम लोग को सिक्सटी वोल्ट और उसको भी हम लोग four eight four double zero potential difference, मतलब कि टू ट्वेंटी वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस में उसको भी सेट करके रखे हुए हैं। और इसका रेसिस्टेंस हम लोग are to ले लेते हैं, इसका आर वन नेम कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से are to का जो वैल्यू आ जाता है वो हो जाता है four eight four double zero divide by sixty, zero zero cancel हो जाएगा और टू से यहाँ कैंसिल होगा थ्री बार में, यहाँ पे हो जाएगा टू फोर टू जीरो, ठीक है। यहाँ से थ्री से कैंसिल नहीं होगा तो यहाँ पे हम लोग छोड़ देंगे। अब पैरेलल में हम लोग को बोला गया कनेक्टेड है, तो पैरेलल में कनेक्टेड है तो हम लोग रेजिस्टेंस जो आर इक्विवेलेंट हो जाएगा वो हो जाएगा one by one by R one यानी कि one four eight four plus one by R two यानी कि three divided by two four two zero का इनवर्स, ठीक है। अब ये बहुत सिंपल चीज़ था जो हम लोग यहाँ पर करके पहुँच चुके हैं। अब इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हम लोग इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम एक्चुअल में कितना आ जाएगा, इसको अगर हम लोग ध्यान से देखेंगे यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे फोर एट फोर है और ऊपर में हम लोग अगर इसको अच्छा से कैलकुलेशन करेंगे तो आर इक्विवेलेंट आ जाएगा। तो चलिए इसको करते हैं। तो यहाँ हम लोग इसको इस तरह से लिख सकते हैं, one by four eight four into ten कर दिए दोनों तरफ ऊपर और नीचे, और यहाँ पे इंटू टू कर दिए ऊपर और नीचे, तो टू थ्री या सिक्स हो जा रहा है divided by four eight four zero हो जा रहा है, का इन्वर्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं four eight four zero divide by sixteen, तो ये हम लोग का आर इक्विवेलेंट आ गया है। इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा वन टू वन जीरो, फिर टू से कैंसिल करेंगे और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स जीरो फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस जो आ गया है वो आ गया है six hundred five by two, ठीक है। यहाँ तक आपको पूरा बात क्लियर होगा। अब यहाँ पे हम लोग क्या बोला जा रहा है कि यहाँ पर हम लोग वोल्टेज से सप्लाई कर रहे हैं, टू ट्वेंटी वोल्ट से इसको कनेक्ट कर दे रहे हैं, ठीक है ना। तो कितना करंट ड्रॉ होगा, तो टू ट्वेंटी वोल्ट के रेसिस्ट ये पोटेंशियल डिफरेंस में जब हम लोग कनेक्ट करेंगे तो V is equal to I R होता है। अब V हो जाता है टू ट्वेंटी ठीक है, इज इक्वल टू आई जो कि हम लोग को निकालना है, और आर हो जाता है six hundred and five by two, ठीक है। तो इसको अब हम लोग उस साइड ले जाएंगे तो फोर फोर्टी हो जाएगा divide by six hundred and five हो जाएगा, इज इक्वल टू आई हो जाएगा। तो वन टू वन डिवाइडेड बाई यहाँ से हो जाएगा एट्टी एट, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग इलेवन से फिर कैंसिल कर सकते हैं एट, और यहाँ पर हो जाएगा इलेवन, तो करंट जो हम लोग का आ जा रहा है I is equal to eight by eleven, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। आई होप कि इसमें से आपको सारा कंसेप्ट समझ में आया होगा। मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and all the best.